हेलो हाँ जी एवरीवन, कैसे हैं जी आप? ठीक ठाक हैं? तो मैं आपका अपना Gurpreet Singh Grewal एक और नई वीडियो आज आपको दिखाने जा रहा हूँ, जिसमें आज आपको दिखाएंगे अकाई कंपनी का Cassette player, वो भी बहुत ही बढ़िया ए क्लास। ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, GX-F60R quick reverse stereo cassette deck. ये एक्चुअली डेक बहुत ही रेयर है ना, मिलना बहुत ही डिफ़िकल्ट है और इतना पुराना मॉडल 1981 के राउंड आया था। और ये है इसका डोर, ये देखो ये इसका डोर ओपन हो गया अब। और यहाँ पे इसके है timer, reverse selector, GX-F60R, ये output level, filter on off, ये सिलेक्टर है, टेप सिलेक्टर, रिकॉर्डिंग लेवल और लेफ़्ट राइट माइक। ठीक है जी, तो ये अभी बंद कर देते हैं चाहे, और इसको ऑन करते हैं। हाँ देखो जी क्या बात है। तो ये आप जिस डायरेक्शन में चलाओगे उसी की लाइट जलेगी, है ना। और ये इजेक्ट करके दिखा देते हैं आपको, अंदर भी लाइट जलती है। ठीक है जी, पूरा एकदम परफेक्ट अंदर से दिख रहा है। और अभी आपको चला के दिखाते हैं।
ਚਰਖੇ ਜਾਂਦੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਦ ਕੁੰਡੀ ਅੜ ਜਾਂਦੀ, ਲੱਗੇ ਢੋਲ ਤੇ ਢੱਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮਸਤੀ।
सिर्फ टच करने की ज़रूरत है। ये देखो फॉरवर्ड है, काउंटर चल रहा है, स्टॉप, सिर्फ थोड़ा सा टच ही करना है बस। ठीक है जी, और ये दूसरी साइड, ठीक है जी, और ये इस साइड, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया चीज़ है। ये डोर और ये आउटपुट लेवल आपको बता ही दिया ना सारा कुछ। और बाकी हिंदी अगर गाना सुनना है तो आपको व्हाट्सएप पे भेज देंगे ना। थोड़ा सा चला देता हूँ, थोड़ा सा। ठीक है जी, और ये कर देते हैं बंद। और ऊपर से देख लीजिए, ये 220 पे है ना, पहले 110 पे था जब जापान में था <laughs> तो अब 220 पे कर दिया हमने। थोड़ा सा साफ़ सुफ कर लेना आप, ठीक है जी। बाकी ये आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बताते हैं और फिर बाद में पीछे से दिखा दूंगा आपको। 81 से 82 तक आया था, ठीक है जी। Auto reverse two head single compact cassette deck है, track system four track two channel stereo, tape speed है four point seven six C M S, एक रिकॉर्ड प्लेबैक है और दो इरेज, मोटर एक कैप्स्टन एक रील, और type one chrome metal noise reduction B है, frequency response thirty hertz to nineteen K hertz metal tape, signal to noise ratio sixty five D B Dolby B, wow and flutter zero point zero four percent, total harmonic distortion है zero point seven percent, input है seventy M V line, zero point twenty five M V mic, output है zero point forty one V line, dimension है four forty into one fifty into two nineteen M M, और वेट देख लो इसका ten point seven K G, amplifier जितना वेट है इसका ग्यारह किलो, और रिमोट तो है नहीं बट हमारे पास ईयर नाइनटीन एटी वन। देख लो जी ग्यारह किलो का Amplifier है, अलेवन के जी इतना तो मतलब कि Amplifier होता है, नॉर्मल Amplifier छः सात किलो का मिल जाता है, और Amplifier जितना वेट है इसका। मेड इन जापान है ये। आउटपुट में मैंने वायर लगाई थी ना R C G X F साठ आर ते आर रिमोट लाया ना। और ये पीछे आपने देखा कि सारा लिखा हुआ है ना, वन टेन भी है, one twenty, two twenty, two forty, और नीचे स्टिकर लगा है वन टेन का, बिकॉज ये जापान से है ना, मतलब जापान में वन टेन आती है, बट अंदर इसके प्रीसेट लगा हुआ है ना, तो वहाँ, वहाँ से आप चेंज कर सकते हो, तो वहाँ से चेंज किया हुआ है अब टू ट्वेंटी पे, ठीक है जी। और बाकी अब आपको बताते हैं इसका प्राइस। ये जैसे जिसने भी बाय करना होगा तो ये आपको मिल जाएगा जी विद शिपिंग तीस हज़ार का, थर्टी थाउजेंड विद शिपिंग। जिसने बाय करना हमारे से कॉन्टैक्ट कर लेना, कॉल करना, मैसेज कर लेना। फ़ोन नंबर आपको मालूम है, नहीं मालूम तो please write it down, nine eight double one two zero four zero three two और nine seven one seven six one double eight three eight, अठानवे ग्यारह बीस चालीस बत्ती, सतानवे सतारह इकाहठ अठासी अठत्ती। देखो जी मुझे मालूम है प्राइस ज़्यादा है, बट क्या करें, चीज़ भी ऐसी है जो कि दोबारा नहीं मिलेगी। और मुझे ये भी मालूम है कि ये कोई शौकीन बंदा ही लेगा, नॉर्मल बंदा ले भी नहीं सकता। मतलब जिसको बहुत ज़्यादा शौक होगा डेक रखने का, वो भी अकाई का शौकीन होगा, सिल्वर, वही लेगा ये जी एक्स, ठीक है जी। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते हैं क्या लेके आते हैं आपके लिए। तब तक के लिए देखते रहिए यूट्यूब एंड बाय बाय।